अब इलाज में डाइबिटीज दमाग को एफेक्ट करती हैं, हम क्या करते हैं? सबसे पहले आपके सारे शारीरिक पैरमीटर्स का नॉर्मल होना या कंट्रोल में होना बहुत जरूरी है ना केवल आपका शुगर लेवल पर आपका ब्लड प्रेशर, किड्नी का स्टेटर्स, हीमोगलोबिन, कोलेस्टरॉल ये सारे पैरमीटर्स ना केवल डाइबिटीज परन्तु आपकी आँख को भी विशेश रूप से अफेक्ट करते हैं अगर कोलेस्टरॉल जादा है तो ये जो फैट है ये आपकी आँख में भी डिपॉजिट हो सकता है अगर हीमोगलोबिन कम है तो जो खून आँख तक पहुंच रहा है वो कम हो जाता है और डाइबिटीज के कारण जो बिमारी है बढ़ जाती है इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने पिजिशन को कंसर्ट करके इन सब पैरामीटर्स को नॉर्मल में रखे जो हमारा आँख का इलाज है वो हमारे पास काफी सारी मोडालिटीज अब अवेलिबल हैं कि डाइबिटीज के कारण आँखों की रोश्नी ना जाए इनमे अगर हमारे पर्दे पर सूझन है तो हम आँख में दवाई देते हैं दवाई इन्जेक्शन के रूप में दी जाती है इन्जेक्शन हमारे पास कई अवेलेबल हैं जैसे की आंटी बी जे जी फ जिननग होते हैं Avastin और Lucentis और Steroid Injections ये mainly जो देखने के हिस्से पे सूजन हो गई है उसको कम करते हैं Injection आँख में usually एक से दो महिने तक रहता है कुछ थोड़े लंबे समय तक रहते हैं इसलिए हो सकता है कि ये injection आपको repeatedly लगे जब तक कि आपकी सूजन ठीक ना हो जाए Injection कई बार bleeding भी रोगते हैं आँख में इसके अलाबा हमारे पास laser का option है diabetes में Laser operation नहीं है जैसे कि कई बार समझा जाता है Laser एक overdue procedure है इसमें हम एक अलग wavelength की light से आपकी आँख के पर्दे को देखते हैं और उससे जो खून की नई नलियां बनी है उनको नश्ट किया जाता है कई cases में पर्दे की सूजन के लिए भी laser किया जाता है अब क्यूंकि laser operation नहीं है इसके लिए कोई precaution या इसके बाद भी कोई precaution की ज़रूरत नहीं है सिवाए dilatation के और कोई आपको restriction नहीं है laser की भी multiple sittings की usually ज़रूरत पड़ती है अगर बीच के हिससे में हो रहा है तो एक या दो sittings भी suffice करती है परन्तु अगर खून की नई नलियां बन गई है तो minimum 3-4 sittings हर एक आँख में आपके ज़रूरी है अगर diabetes ने आँख को बहुत ज़ादा effect किया है यानि कि आँख में खून आ गया है या आपका परदा उखड़ गया है तो एलाज largely हमारा operation से ही होता है operation से खून को साफ करते हैं हम और परदे का status देखते हैं अगर परदा उखड़ा हुआ है तो परदे को बिठाने का प्रयतन किया जाता है ये सब surgeries आजकल हमारी micro incision होती है यानि कि इन में कोई भी बड़ा तांका या बड़ा चीला लगाने की जरूरत नहीं होती है और कई बार हम आँख में oil डालते हैं ताकि की परदा बैठा रहे जिसको बाद में निकालने की जरूरत पर सकती है तो finally मैं ये stress करना चाहूंगी कि जो diabetes के कारण हमारी आँख affect होती है उसको हम कैसे prevent कर सकते हैं early stages में तो जादा रोशनी के फरक नहीं पड़ता पर late stages में कई बार इलाज के बावजूद भी रोशनी पूरी वापिस नहीं आती इसलिए जरूरी है कि हम अपना sugar, blood pressure, hemoglobin सारे parameters नॉर्मल में रखें और time to time retina specialist को जरूर consult करें चाहे आँख में तिकत हो या ना हो क्योंकि early stages में diabetes जब आँखो affect करती है हमें कोई भी complaints नहीं होती इसलिए ये बहुत जरूरी है कि बिना किसी शिकायत के भी अगर हमें diabetes हैं तो हम retina specialist से अपनी आखों का परदा time to time जरूर चेक कराते रहें